Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं क्लास नाइन का चैप्टर नंबर फिफ्टीन, प्राकृतिक वनस्पति एवं मृदाएँ। तो इसके अंदर ये आपका नाइन्थ क्लास का लास्ट geography का चैप्टर है। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। भारत की राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग वन होना अनिवार्य है? भारत की राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग वन होना अनिवार्य है? तो कितना प्रतिशत है ये? ये तैंतीस प्रतिशत है। ओके, थर्टी थ्री परसेंट जो है भौगोलिक पार्ट जो आपका है उसका तैंतीस प्रतिशत वन होना अनिवार्य है, नई जो राष्ट्रीय वन नीति है उसके अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में वनस्पति आधारित वर्गीकरण अनुसार कितने प्रकार के वन पाए जाते हैं? मतलब वनस्पति अलग-अलग टाइप की पाई जाती है, तो कौन सी कोई पर्टिकुलर टाइप की वनस्पति एक निश्चित जगह पे पाई जाती है। ऐसा नहीं है कि मान लीजिए झाड़ियां हैं तो झाड़ जो मरुस्थलीय झाड़ियां हैं वो केवल मरुस्थल में पाई जाएंगी, ऐसा तो नहीं है कि वो मतलब ठंडे इलाकों में पाई जाए। तो हर वनस्पति एक निश्चित प्रकार के एनवायरनमेंट में पाई जाती है। तो उसके आधार पर जब वर्गीकरण किया गया तो वनों को कितने भागों में बांटा गया है वो आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। तो ये है सदाबहार वन, पतझड़ी वन या मानसूनी वन भी इनको कहा जाता है, शुष्क वन, मरुस्थलीय वन, ज्वारीय और पर्वतीय वन। इस तरीके से आपके कितने हैं ये टोटल छह प्रकार के वनों में इसको वनस्पति वनस्पति आधारित वर्गीकरण जो है तो उसके आधार पर छह प्रकार के वन कहे जाते हैं। सदाबहार वन, पतझड़ी या मानसूनी वन, शुष्क वन, मरुस्थलीय वन, ज्वारीय वन और पर्वतीय वन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सदाबहार वनों को किस प्रकार के वर्षा क्षेत्रों में पाए जाते हैं? सदाबहार जो वन है किस प्रकार के वर्षा क्षेत्र में पाए जाते हैं? मतलब वर्षा कितनी होनी चाहिए? तो जहां औसत वर्षा 200 सेंटीमीटर से भी अधिक होती है वहां वार्षिक औसत तापमान 24 डिग्री सेंटीग्रेड के लगभग हो, ऐसे स्थिति में क्या होगा, वहां पर सदाबहार वन पनप जाते हैं। कहाँ पर? जहां औसत वर्षा 200 सेंटीमीटर से भी ज्यादा हो और वार्षिक जो औसत तापमान है वो 24 सेंटीग्रेड के लगभग हो, तो वहां पर क्या होता है, सदाबहार वनों का विकास होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में किस क्षेत्र में सदाबहार वन पाए जाते हैं? भारत में किस क्षेत्र में सदाबहार वन पाए जाते हैं? तो किस क्षेत्र में पाए जाएंगे? पश्चिमी घाट के जो पश्चिमी ढाल है वहां पर भी इतनी ही बारिश होती है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह यहाँ पर भी ये पाए जाते हैं। उत्तर पूर्वी भारत में बंगाल, असम, मेघालय और तराई प्रदेश में ये सदाबहार वन देखने को मिलते हैं। पश्चिमी घाट, पश्चिम का जो पश्चिमी ढाल है पश्चिमी घाट में अंडमान निकोबार द्वीप समूह, उत्तरी पूर्वी भारत में बंगाल, असम, मेघालय और तराई प्रदेश जो हैं वहां पर सदाबहार वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सदाबहार वनों में सामान्यतः कौन से वृक्ष पाए जाते हैं? सदाबहार वनों में सामान्यतः कौन से वृक्ष पाए जाते हैं? हम जानते हैं सदाबहार वनों में रबर, महोगनी, एबोनी, लोहकाष्ठ, जंगली आम, ताड़, बांस, ये सभी कैसे हैं? ये सदाबहार वनों में मिलने वाले वृक्ष हैं, जिनकी ऊंचाई सामान्यतः 30 से 45 मीटर तक ये ऊंचे होते हैं। कहाँ तक? 30 से 45 मीटर तक ये ऊंचे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सदाबहार वनों को आर्थिक दृष्टि से उपयोगी न होने का कारण है। सदाबहार वनों का आर्थिक दृष्टि से उपयोगी न होने का कारण है। देखिए, सदाबहार वनों का आर्थिक दृष्टि से उपयोगी न होने का कारण क्या है? ये है कि वहां पर सूरज की रोशनी तक नहीं पहुंच पाती, तो वहां पर कटाई हो पाना या फिर वहां से लकड़ियां निकाल पाना बहुत मुश्किल कार्य होता है। तो यही उसका कारण भी है। तो अत्यधिक घना होने के कारण वृक्ष काटने में असुविधा होना, ये उसके आर्थिक दृष्टि से अनुपयोगी होने का कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पतझड़ी वन किस प्रकार के वर्षा क्षेत्रों में पाए जाते हैं? पतझड़ी वन है वो किस प्रकार के वर्षा क्षेत्रों में पाए जाते हैं? देखो, पतझड़ी वन क्या है? मानसूनी वन। पतझड़ी वन क्या है? मानसून के आधार पर जो वन होते हैं वो उनके पतझड़ी वन कहा जाता है। तो ये किस क्षेत्र में पाए जाएंगे? जहां 100 से 200 सेंटीमीटर की वर्षा औसत वार्षिक वर्षा होती है। जहां 100 से 200 सेंटीमीटर की औसत वार्षिक वर्षा होती है वहां पर पतझड़ी या मानसूनी वन देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानसूनी वन यानी पतझड़ी वन भारत में किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? मानसूनी वन भारत में किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? तो मानसूनी वन जो आपके हैं, उत्तर पूर्वी प्रदेश के निचले भाग, विंध्याचल व सतपुड़ा पर्वत, छोटा नागपुर व असम की पहाड़ियां, पूर्वी घाट के दक्षिणी भाग एवं पश्चिमी घाट का पूर्वी क्षेत्र में ये मानसूनी वन भारत में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पतझड़ी वनों में पाए जाने वाले मुख्य वृक्ष कौन कौन से हैं? पतझड़ी वन है उसमें पाए जाने वाले मुख्य वृक्ष कौन कौन से हैं? तो हम जानते हैं साल, सागवान, नीम, चंदन, रोजवुड, आंवला, सहतूत, एबोनी, आम, शीशम, बांस आदि ये सभी क्या हैं? ये सभी के सभी पतझड़ी वनों में पाए जाने वाले वृक्ष हैं। देखिए, ये हमारे देश में सामान्य पाए जाने वाले वृक्ष हैं। क्यों? क्योंकि आपको पता है भारत देश की जलवायु कैसी है। भारत देश की जलवायु सामान्यतः मानसूनी जलवायु है, तो ऐसी स्थितियों में पतझड़ी वनों के पनपने की काफी ज्यादा संभावना होती है। तो इसी वजह से यहाँ पर ये सामान्य तौर पर देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुष्क वन किस प्रकार के क्षेत्रों में पाए जाते हैं? शुष्क वन किस प्रकार के क्षेत्रों में पाए जाते हैं? तो देखिए, शुष्क वन कहाँ पाए जाएंगे? जहाँ वर्षा कम होगी, जहाँ औसत वार्षिक वर्षा 50 से 100 सेंटीमीटर हो, है ना, वहां पर क्या हो, वहां शुष्क वन पनपते हैं। क्या पनपते हैं? जहां से 50 से 100 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा का औसत हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार के वनों में वृक्षों की जड़ें लंबी व मोटी होती हैं? किस प्रकार के वनों में वृक्षों की जो जड़ है वो लंबी और मोटी होती हैं? तो वृक्षों की जड़ लंबी और मोटी कब होंगी? जब धरती से पानी खींचने का, खनिज लवण लेने का कार्य करती हैं इसकी जड़ें वृक्ष की, तो उनको लंबा कब होना पड़ेगा? जब उनको वो जो चीज है वो धरती के समीप नहीं मिलेगी, वो बहुत ज्यादा गहराई में उनको जाना पड़ेगा। और ऐसा कब होगा? जब भूमि शुष्क होगी। तो वास्तविकता में ऐसे वृक्ष कहाँ मिलेंगे? शुष्क वनों में ये मिलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शुष्क वन किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? शुष्क वन है किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ शुष्कता होगी, और वो कहाँ है? हमारे दक्षिणी पश्चिमी पंजाब का हिस्सा जो है, हरियाणा, पूर्वी राजस्थान व दक्षिणी पश्चिमी उत्तर प्रदेश, ये सब कैसे हैं? ये शुष्क वनों के क्षेत्र हैं। ये कैसे हैं? शुष्क वनों के क्षेत्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुष्क वनों में कौन से वृक्ष मुख्यतः पाए जाते हैं? शुष्क वन, शुष्क वनों में कौन से वृक्ष मुख्यतः पाए जाते हैं? तो कौन से हैं? कीकर, बबूल, नीम, आम, महुआ, करील, खेजड़ी, ये सभी कैसे हैं? ये शुष्क वनों के वृक्ष हैं। कीकर, बबूल, नीम, आम, महुआ, करील, खेजड़ी आदि ये सभी कैसे हैं? आपके शुष्क वनों के वृक्ष हैं। ये सामान्यतः कितने? छह से नौ मीटर ऊंचे पाए जाते हैं, सामान्य देखा जाता है तो, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, मरुस्थलीय वन सामान्यतः किस प्रकार के वर्षा क्षेत्रों में पाए जाते हैं? मरुस्थलीय वन जो है सामान्यतः किस प्रकार के वर्षा क्षेत्रों में पाए जाते हैं? तो मरुस्थलीय वन जहाँ 50 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा होती है, जहाँ 50 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा हो वहां पर क्या पाया जाएगा? मरुस्थलीय वन। जहाँ 50 से 100 सेंटीमीटर वहां शुष्क वन। तो देखिए बहुत सारे बच्चे शुष्क वन और मरुस्थलीय वनों में डिफरेंस नहीं कर पाते हैं या एंड टाइम पे भूल जाते हैं। तो यहाँ आप इस बात का याद रखिएगा, मरुस्थलीय वन कहाँ है अपने, जो थारीय मरुस्थल भाग है वहां पर, जबकि राजस्थान के और भागों में मुख्यतः शुष्क वन और मानसूनी वन है, है ना। तो यहाँ पर मरुस्थलीय वन पश्चिमी राजस्थान में आपको देखने को मिलेगा क्योंकि थार का मरुस्थल वहीं पर है। और यहाँ पर सामान्य आपको पता है वर्षा का स्तर बहुत ज़्यादा डाउन है, और तो थार मरुस्थल में हमारे ये देखने को मिलता है जहाँ 50 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कम पत्तियों वाले वृक्ष, कांटेदार व छोटे और झाड़ियां किस प्रकार के वनों की विशेषता है? कम पत्तियों वाले वृक्ष, कांटेदार और छोटे और झाड़ियां किस प्रकार के वनों की विशेषता है? तो ऐसे वृक्ष जो कांटेदार भी हों, छोटे हों, है ना, और झाड़ियां सामान्य तौर पर देखने को जहाँ मिलती हैं, इस प्रकार के जो वन होते हैं वो कहाँ की विशेषता है? तो हम जानते हैं ऐसे वृक्ष कहाँ पाए जाएंगे, ये जो सभी अनुकूलताएं हैं, यानी कांटेदार ज्यादा होना, कम पत्ते होना, या फिर हाइट में छोटा होना, या फिर झाड़ियां ज्यादा होना, तो ये सब किस प्रकार की विशेषताएं? ये सब पानी को बचाने का एक तरीका है। तो पानी कौन से वृक्ष बचाएंगे जहाँ पानी नहीं होगा, यानी ऐसे वृक्ष मरुस्थलीय क्षेत्रों में पाए जाएंगे। तो मरुस्थलीय वनों की ये विशेषता है, मरुस्थलीय वनों की विशेषता है ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मरुस्थलीय वनों में सामान्यतः कौन कौन सी वनस्पतियाँ पाई जाती हैं? मरुस्थलीय वनों में सामान्यतः कौन कौन सी वनस्पतियाँ पाई जाती हैं? तो आपके नागफनी, रामबास, खेजड़ी, खैर, खजूर, ये सभी कैसी हैं? ये आपकी मरुस्थलीय वनों की आपकी वनस्पति हैं। नागफनी, रामबास, खेजड़ी, खैर, खजूर, ये सभी कैसी हैं? मरुस्थलीय वनों की वनस्पतियाँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मरुस्थलीय वन भारत में किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? मरुस्थलीय वन भारत में किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? तो आप निश्चित तौर पर जानते हैं, दक्षिणी पश्चिमी जो पंजाब है, पश्चिमी राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश जगहों पे ये मरुस्थलीय वन देखने को मिलते हैं। मुख्यतः ये जो दक्षिणी पश्चिमी पंजाब है और पश्चिमी राजस्थान और गुजरात, यहाँ पर ज़्यादातर देखने को मिलता है। मध्य प्रदेश में बहुत कम भाग है, लेकिन फिर भी दक्षिणी पश्चिमी पंजाब, पश्चिमी राजस्थान, गुजरात और मध्य प्रदेश आदि में मरुस्थलीय वन भारत में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्वारीय वन या दलदली वन भारत में किन क्षेत्रों में विकसित हैं? ज्वारीय वन या दलदली वन भारत में किन क्षेत्रों में विकसित हैं? तो देखिए, जब आप दलदली वनों के बारे में बात करते हैं, ज्वारीय वनों के बारे में बात करते हैं, तो ये बात तो निश्चित है कि यहाँ पर पानी की अधिकता होगी, क्योंकि दलदल तभी बनेगा, है ना। तो ऐसी स्थिति में कहाँ पे निपेंगे ये? महानदी, गोदावरी, कृष्णा, ये जो नदियाँ हैं उनके मुहानों पर ये सामान्य तौर पर डेल्टा भागों में ये पनपते हैं। तो ज्वारी वन, दलदली वन कहाँ है? महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये सभी जो नदियाँ हैं और प्रायद्वीपीय नदियाँ हैं, उनके मुहाने पर और गंगा ब्रह्मपुत्र के डेल्टाई भागों में ज्वारीय वन या दलदली वन देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्वारीय वनों में पाए जाने वाले मुख्य वृक्ष कौन कौन से हैं? ज्वारीय वनों में पाए जाने वाले मुख्य वृक्ष कौन कौन से हैं? कौन कौन से हैं ये मुख्यतः वृक्ष? जो सबसे मुख्य वृक्ष है, देखो जब आप सुंदरवन डेल्टा की बात करते हो, यानी गंगा ब्रह्मपुत्र के डेल्टा की बात करते हो, तो उसको सुंदरवन डेल्टा कहते हैं। तो सुंदरवन डेल्टा क्यों कहते हैं, हम पहले भी बात कर चुके हैं। वहाँ सुंदरी नामक वृक्ष पाया जाता है, इस वजह से उसको सुंदरवन डेल्टा कहते हैं। तो देखिए, ज्वारीय वनों की एक बहुत मुख्य विशेषता है सुंदरी वृक्ष, है ना। और फिर जैसे और जो पौधे हैं, वृक्ष हैं, जो ताड़ है, नारियल है, हेरोटीरिया है, राइजोफोरा है और सोनरेशिया है, ये सभी कैसे हैं? ये ज्वारीय वनों की विशेषताएं हैं। ये ज्वारीय वनों में या फिर दलदली वनों में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्वतीय वन भारत में किन क्षेत्रों में विकसित हैं? पर्वतीय वन भारत में किन क्षेत्रों में विकसित हैं? तो देखिए, दक्षिण भारत में महाराष्ट्र के महाबलेश्वर तथा मध्य प्रदेश के पंचमढ़ी आदि ऊंचे जो भाग हैं उसमें ये इस प्रकार के वन देखने को मिलते हैं। ये वन सामान्यतः 1500 मीटर की ऊंचाई पर पाए जाते हैं। 1500 मीटर की ऊंचाई पर पाए जाते हैं। दक्षिण भारत में महाराष्ट्र के महाबलेश्वर तथा मध्य प्रदेश में पंचमढ़ी आदि ऊंचे भागों में देखने को मिलते हैं पर्वतीय वन। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामान्यतः वृक्ष 15 से 18 मीटर ऊंचे, मोटे तने, वृक्षों के नीचे सघन झाड़ियां, पत्तियां घनी, सदाबहार, टहनियों पर लताएं आदि किस प्रकार के वनों की विशेषताएं? देखिए, जब हमने मोटी जड़ के बारे में बात की थी तो हम समझ गए थे ये शुष्क वनों का या मरुस्थलीय वनों का मैटर हो सकता है, लेकिन जब हम मोटे तने की बात कर रहे हैं, जब वृक्षों के नीचे सघन झाड़ियों की बात कर रहे हैं, वृक्ष की हाइट 15 से 18 मीटर ऊंचे बता रहे हैं और पत्तियां घनी हैं, सदाबहार भी हैं, टहनियों पर लताएं बहुत ज्यादा मिलने देखने को मिल रही, तो ये सभी जो विशेषताएं हैं किस प्रकार के वनों की विशेषताएं होंगी? तो हम जानते हैं ये पर्वतीय वनों की विशेषताएं हैं। ये सभी कैसी हैं? ये पर्वतीय वनों की विशेषताएं हैं। आपने देखा भी होगा पर्वत पे जो पहाड़ उगते हैं उसके सामान्य तौर पर जो उसका बेस होता है, किसी भी वृक्ष के नीचे का जो हिस्सा होता है वहाँ झाड़ियां उग जाती हैं, है ना। तो ये एक एनवायरनमेंट है जिसमें एक पर्टिकुलर टाइप की वनस्पति ही उगती है, तो इस वजह से जैसे जैसे स्थान होगा वैसे ही वनस्पतियां वहां पर पनपती हैं। तो पर्वतीय वनों की ये विशेषता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्वतीय वनों में अधिक ऊंचे स्थानों में कौन से वृक्ष पाए जाते हैं? पर्वतीय वन जब बहुत आपको पता है पर्वत बहुत ऊंचे ऊंचे होते हैं, तो पर्वतीय वनों में अधिक ऊंचे स्थानों पर कौन से वृक्ष देखने को मिलते हैं? तो अधिक ऊंचाई पर कौन से मिलेंगे? यूजेनिया, मिचेलिया, रोडेंड्रोस आदि टाइप के वृक्ष यहाँ पर देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्वतीय वनों में 1000 से 1500 मीटर ऊंचाई वाली कौन सी वनस्पतियां पाई जाती हैं? पर्वतीय वनों में 1000 से 1500 मीटर ऊंचाई पर कौन सी वनस्पति पाई जाती हैं? तो चौड़ी पत्ती वाले ओक और चेस्टनट ये यहाँ की मुख्य वनस्पति है। चौड़ी पत्ती वाले ओक और चेस्टनट। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्वतीय वनों में 1500 से लेकर 3000 मीटर ऊंचाई कौन सी वनस्पति पाई जाती है? पर्वतीय वनों में 1500 से 3000 मीटर तक ऊंचाई पर कौन सी वनस्पति पाई जाती है? तो आप जानते हैं शंकुधारी वृक्ष जैसे देवदार हुआ, स्प्रूस हुआ, चीड़ आदि, ये सभी क्या हैं? ये सभी 1500 से 3000 मीटर ऊंचाई पर पर्वतीय वनों में हिस्सा होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्वतीय वनों में 3000 मीटर से भी ऊंचे स्थान पर कौन सी वनस्पतियां पाई जाती हैं? देखिए बहुत ज्यादा ऊंचे पे हम पढ़ चुके हैं, लेकिन जब 3000 मीटर से ऊंचे की बात करें तो कौन सी वनस्पतियां हैं? आपकी अल्पाइन वनस्पति जैसे सिल्वर फर, बर्च, जूनिपर, ये सब क्या हैं? ये आपकी ऐसी वनस्पतियां हैं जो 3000 मीटर ऊंचे स्थान पर पाई जाती हैं। अल्पाइन वनस्पति जैसे कि सिल्वर फर, बर्च और जूनिपर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्राणियों की कितनी प्रकार की प्रजातियां पाई जाती हैं? ठीक है, कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कि कंसेप्ट के हिसाब से आपको जानना जरूरी होता है, ये मैं आपसे पहले भी बोल चुका हूं। तो हर क्वेश्चन को ढंग से देखिएगा, चाहे वो आपको एग्जाम के लायक लगे या ना लगे, लेकिन आपको हर एक लाइन को बहुत अच्छे से समझना है, ध्यान देना है, ताकि अगर किसी भी क्वेश्चन को कोई घुमा फिरा कर पूछ लिया जाए तो आप उसमें अटके नहीं। चलिए, भारत में प्राणियों की कितनी प्रकार की प्रजातियां पाई जाती हैं? तो भारत में लगभग पिचहत्तर हजार यानी सेवेंटी फाइव थाउज़ेंड प्रजातियाँ पाई जाती हैं, जिसमें से 350 स्तनधारी प्रजातियाँ हैं। स्तनधारी यानी वो जीव जो कि अपने बच्चों को अपने स्तनों से दूध पिलाते हैं, वो कैसे स्तनधारी जीव कहलाते हैं। फिर 1313 पक्षी की प्रजातियाँ पाई जाती हैं। पक्षी आप जानते हैं। 408 सरीसृप। सरीसृप कौन से होते हैं? जैसे सांप हो गई, छिपकली हो गई, जो सामने तौर पे रेंगने वाले जो जीव होते हैं, है ना। एक सौ सत्तानवे उभयचर। उभयचर कौन से हैं? जो जमीन पर और जल में दोनों में ही वास कर सकते हैं, जो जमीन और जल दोनों में वास कर सकते हैं, जैसे आपका मगरमच्छ हो गया, है ना, ये कैसा है? उभयचर जीव है। तो एक सौ सत्तानवे प्रजातियाँ उभयचर जीवों की हैं। पच्चीस सौ छियालीस, दो हजार पाँच सौ छियालीस मछलियाँ पाई जाती हैं इतने प्रकार की, है ना। पचास हजार प्रकार के लगभग कीट पाए जाते हैं और चार हजार प्रकार के मोलस्क पाए जाते हैं। तो और बिना रीढ़ वाली हड्डी वाले प्राणी भी इसके अतिरिक्त होते हैं। तो ये क्या है? ये सभी भारत में प्राणियों की जो प्रजातियाँ हैं वो अलग-अलग कितने प्रकार की पाई जाती हैं वो आपकी डेटा दिया गया है। तो लगभग यहाँ पिचहत्तर हजार प्रजाति मुख्यतः टोटल पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पाए जाने वाले प्राणियों की प्रजातियाँ संपूर्ण विश्व का कितना प्रतिशत है? भारत में जो टोटल प्राणियों की प्रजातियाँ, देखिए प्राणी शब्द से मतलब क्या है? प्राणी शब्द से वो जो चलता हुआ जीव हो, जैसे कि कोई भी हम, आप या फिर कोई भी जीव, है ना, जिसमें वनस्पति शामिल नहीं होती। हम अपने जब इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ जाते हैं और हम बायोसाइंस लेते हैं तो हम देखते हैं एक होता है प्राणी शास्त्र, एक होता है वनस्पति शास्त्र। तो वनस्पति शास्त्र में हम पेड़ पौधों के बारे में बात करते हैं, लेकिन प्राणी शास्त्र में हम जीव जंतुओं के बारे में बात करते हैं। तो ये प्राणी शास्त्र के वाला हिस्सा है, प्राणियों की प्रजातियाँ पूछी गई, यहाँ पर वनस्पतियाँ शामिल नहीं होती हैं, है ना। इस बात को समझने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। भारत में पाए जाने वाले प्राणियों की प्रजातियाँ संपूर्ण विश्व का कितना प्रतिशत है? जो टोटल विश्व में जो टोटल वो पाई जाती हैं प्रजातियाँ प्राणियों की, याद रखिए प्राणियों की, तो उसमें भारत में जो आपको पता है कितनी प्रजातियाँ हैं, पिछहत्तर हजार के लगभग प्रजातियाँ पाई जाती हैं, तो वो पूरे विश्व का कितना प्रतिशत है? तो वो मात्र आपका ते, तेरह प्रतिशत है, पूरे विश्व का लगभग तेरह प्रतिशत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाथी जो एक स्तनधारी जीव है भारत में किन स्थानों पर पाए जाते हैं? हाथी जो स्तनधारी जीव है भारत में किन स्थानों पर पाए जाते हैं? तो ये कहाँ पाए जाते हैं? असम, कर्नाटक और केरल के उष्ण तथा आर्द्र वनों में ये देखने को मिलते हैं। असम, कर्नाटक और केरल के उष्ण तथा आर्द्र वनों में ये देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सींग वाले गैंडे भारत में किन स्थानों पर पाए जाते हैं? एक सींग वाला जो गैंडा होता है वो भारत में किन स्थानों पर पाया जाता है? तो देखिए वो आपका पश्चिम बंगाल, असम के जो दलदली क्षेत्र हैं इनमें वो देखने को मिलता है, पश्चिमी बंगाल और असम के दलदली क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, जंगली गधे व ऊँट किन स्थानों पर पाए जाते हैं? जंगली गधे व ऊँट किन स्थानों पर पाए जाते हैं? जंगली गधों से कंसर्निंग जो क्वेश्चन है वो पहले भी आ चुका है, तो इन क्वेश्चंस को आप हल्के में मत लीजिएगा, इनको याद रखिएगा। जंगली गधे व ऊँट किन स्थानों पर पाए जाते हैं? तो जंगली गधे कच्छ के रण में पाए जाते हैं और ऊँट जो है आपको पता है थार मरुस्थल का जहाज, मतलब रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है, तो मरुस्थल में ही पाया जाएगा सामान्य तौर पर। तो ये थार मरुस्थल ये जो क्षेत्र है वहां पर ऊंट पाए जाते हैं और जंगली गधे कच्छ के रण में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गैजल किसे कहा जाता है? गैजल किसे कहा जाता है? तो गैजल एक प्रकार का छोटा मृग है, छोटा हिरण है, उसको गैजल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का एकमात्र देश जहां शेर व बाघ दोनों पाए जाते हैं। विश्व का एकमात्र देश जहां शेर व बाघ दोनों पाए जाते हैं। मेरे को लगता है कि इसका आंसर आप सबको निश्चित रूप से पता है, क्योंकि हम जानते हैं हमारा भारत देश ही ऐसा है जहां शेर और बाघ दोनों मिलने को मिलते हैं, भारत, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय शेर किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? भारतीय जो शेर, शेर हैं वो किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो वो आपको पता है गुजरात के गिर के जंगलों में शेर पाए जाते हैं। गुजरात के गिर जंगलों में भारतीय शेर देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाघ भारत में किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? बाघ भारत में किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? तो आपका मध्य प्रदेश, झारखंड के वनों, पश्चिमी बंगाल के सुंदरवन में, हिमालयी क्षेत्रों में सामान्य तौर पर देखने को मिलते हैं। मध्य प्रदेश, झारखंड के वनों, पश्चिमी बंगाल के सुंदरवन में, हिमालयी क्षेत्रों में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लद्दाख के हिमालयी क्षेत्र में पाए जाने वाले प्राणी कौन से हैं? लद्दाख के हिमालयी क्षेत्र में पाए जाने वाले प्राणी कौन से हैं? कौन से हैं? याक, जो एक प्रकार के बैल जैसा दिखाई देता है और काफी बड़ा होता है, इसका जो वेट होता है लगभग एक टन के लगभग होता है, है ना। तिब्बती बारहसिंगा, भारल जो नीली भेड़ भी जिसे कहा जाता है, क्या नीली भेड़, ये क्वेश्चन भी आ जाते हैं कई बार कि भारल किसे कहा जाता है, है ना। तो ये क्या है, एक नीली प्रकार की भेड़ है, उसकी प्रजाति है। जंगली भेड़ कियांग, ये काफी इंपॉर्टेंट है। तिब्बती जो जंगली गधा है उसको कियांग कहा जाता है। तो कियांग और कुछ स्थानों पर लाल पांडा भी देखने को यहाँ पर मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का एकमात्र देश जहां घड़ियाल पाए जाते हैं। विश्व का एकमात्र देश जहां घड़ियाल पाए जाते हैं। तो देखिए घड़ियाल क्या है, मगरमच्छ जैसे लगभग होते हैं ये, लेकिन ये पूरे विश्व में केवल हमारे यहाँ पर भारत में ही देखने को मिलते हैं। तो विश्व का एकमात्र देश जहाँ घड़ियाल पाए जाते हैं वो भारत है। ठीक है, तो इसके साथ आपका इस पार्ट को मैं करता हूँ समाप्त। ये चैप्टर है काफी लंबा, तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ बच्चों, तब तक के लिए थैंक यू।